हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope सभी लोग अच्छे होंगे और तैयारी भी ठीक चल रही होगी। हम लोग अभी दो दिन से वीडियो नहीं बना पाए क्योंकि थोड़ा सा आउट ऑफ स्टेशन थे, लेकिन अब कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं आ गया हूँ। तो अब आपको जो है रेगुलर जो चीज़ मिल रही थी वो चीज़ मिलती रहेंगी। और आज हम लोग अपने इस वीडियो में बात करेंगे कि अब जो है बहुत से लोगों के कमेंट भी आ रहे थे, वीडियो नहीं दे पाया, मैंने कमेंट का रिप्लाई ज़रूर दिया होगा कि सर अगर हम आईटीआई जिस ट्रेड से किए हैं क्या उस ट्रेड को पहले नंबर पे नहीं डालते हैं? मतलब पोस्ट प्रेफरेंस की बात करने वाला हूँ आज ना। तो हाँ, उसको हम अगर पहले नंबर पे नहीं डालते हैं तो क्या कोई उससे नुकसान होगा? ऐसा आप लोगों का कहना है कि कुछ बड़े यूट्यूबर्स हैं, नाम भी बताया आप आप लोगों ने, तो वो लोग ये बता रहे हैं कि अगर हमने प्रेफरेंस पहले जो हमारी ट्रेड वाली पोस्ट है, जैसे हमारी ट्रेड फिटर है, तो हमने टेक्नीशियन फिटर पहले नहीं डाला तो उसका नुकसान होगा या नहीं नुकसान होगा? कुछ लोग बता रहे हैं नुकसान हो सकता है, ठीक है। तो हम लोग आज उस चीज़ को समझेंगे। दूसरा, जैसे हमारी पोस्ट है वेल्डर है, तो हमने टेक्नीशियन वेल्डर नहीं पहले डाला तो वास्तव में कोई नुकसान है क्या? तो यही हम लोग सब बात करेंगे अपने इस वीडियो में। तो अगर आपका भी डाउट है तो बिल्कुल वीडियो को छोड़ के मत जाना, छोटा सा वीडियो होगा बट ज़रूर आपको जो है डाउट क्लियर हो जाएगा। तो सबसे पहले मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप चाहें जिस पोस्ट को आगे डालिए, ठीक है, किसी भी पोस्ट को पहले नंबर पर डालिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। जितनी भी पोस्ट हमारी इस बार आई हुई है टेक्नीशियन की वैकेंसी में, तो हम लोग जिस पोस्ट को जिसमें हम लोग एलिजिबल हैं उस पोस्ट को हम पहले डालें, किसी को बाद में डालें, कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है कट ऑफ पर, और किसी प्रकार का कोई नुकसान नहीं होने वाला है। तो पहली बात ये आप नोट कर लें, मैं इस बात की गारंटी लेता हूँ, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। आप जो है सब चीज़ जानते हो, हमारा नाम, हमारा चैनल, तो सब चीज़ें हैं। मैं आपको पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ कह रहा हूँ कि आप जिस पोस्ट को पहले प्रेफरेंस देना चाहते हो, जो पोस्ट आपको अच्छी लगती है, जिसमें आप पहले नौकरी करना चाहते हो, उस पोस्ट को जो है आप पहले भरिए। ऐसा कुछ भी नहीं है कि हम आईटीआई ट्रेड वाली ही पोस्ट को पहले डालें, ठीक है। तो ये बात आप समझ गए। दूसरा बात, हम लोगों ऐसे लोगों से कहना चाहेंगे कि भाई थोड़ा आप बहुत बड़े यूट्यूबर्स हो, अब मैंने भी आपका नाम सुना है, तो मतलब आपने ऐसा वीडियो बनाया है तो मैं आपका नाम तो जान ही गया हूँ, जो लोग हमारे कमेंट किए हैं आपका नाम बताए हैं। तो आपसे कहना चाहूँगा कि आपकी इतना ऑडियंस है, मिलियंस ऑडियंस है, तो किसी भी वीडियो को बनाने से पहले प्लीज़ टेक टाइम, थोड़ा सा टाइम लीजिए और चीज़ों को समझिए कि मैं क्या बोल रहा हूँ, क्योंकि आपकी बात का जो है इफ़ेक्ट है बहुत बड़ी ऑडियंस पे पड़ सकता है। तो हम आपसे यही कहेंगे कि ऐसा सोच समझ के वीडियो बनाएं, बहुत जल्दबाजी में नहीं बनाएं, ठीक है। मैं देखता हूँ कि आपके वीडियो बहुत जल्दी आता है, अरे ठीक है, बहुत बढ़िया है, आप एक्टिव हैं, अच्छी बात है, बट थोड़ा ऐसा ना करिए कि कहीं ना कहीं हम गलत बोल जाएं जल्दबाजी में, ठीक है। चलिए, तो ये चीज़ हमारी डाउट ख़त्म हुआ है। और ऐसा हमारे कहीं पर भी जो नोटिफिकेशन दिया है वहाँ पर भी नहीं लिखा है, ठीक है, जैसा ये लोग बता रहे हैं, तो आप वो भी चीज़ देख सकते हैं नीचे। अब यहाँ पे आप देखेंगे selection of RRB and preferences for posts, ठीक, इसको ध्यान से हम लोग पढ़ते हैं। लिखा है कि RRB wise and railway wise vacancies indicated in the, थोड़ा जूम आउट जूम इन करें ना, हाँ, तो क्या लिखा था कि RRB wise railway wise vacancies indicated in the central notification, central employment notification are provisionally and these may be increases or decreases as per the recruitment requirement of railway administration concerned. ये बोला गया कि जो हमारी रेलवे वाइज या फिर हमारी आरआरबी वाइज जो पोस्ट हैं जो कि बताई गई हैं हमारे सेंट्रल एम्प्लॉयमेंट नोटिस में, प्रोविजनली है, मतलब प्रोविजनल हैं, उनको जो है घटाया और बढ़ाया जा सकता है। जैसे हमारे रेलवे एडमिनिस्ट्रेशन है उनको जिस तरीके से ज़रूरत पड़ेगी तो वो इसको घटवा और बढ़वा सकते हैं, ठीक है। हाँ, आगे लिखा है कि candidate can choose only one RRB in a pay level, मतलब एक ही पे ले, पे लेवल में हम एक ही आ, किसको चूज कर पाएंगे, आरआरबी को चूज कर पाएंगे, एक ही पे लेवल में एक ही आरआरबी को। इसका मतलब ये हुआ कि जैसे टेक्नीशियन हम थर्ड में चाहे हमारी जितनी भी पोस्ट आती हो, सारी पोस्ट के लिए हम लोग एक ही आरआरबी को चूज कर पाएंगे।
टेक्नीशियन थर्ड। ऐसे इसमें इस बार हमारी टेक्नीशियन फर्स्ट की वैकेंसी आई है, जिसमें टेक्नीशियन वन signal लिखा हुआ है, तो इसके लिए हम लोग अलग से आरआरबी चूज कर पाएंगे। ये बात यहाँ पर कही है, कही गई है। तो कुछ लोगों का ये भी डाउट रहता है कि सर क्या हम अलग-अलग अप्लाई कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। देखिए सारी पोस्ट आपकी ग्रेड थर्ड की है, जिसमें टेक्नीशियन थर्ड लिखा हुआ है, आगे चाहे डीजल लिखा हो, इलेक्ट्रिकल डीजल लिखा हो, आगे चाहे मोटर व्हीकल लिखा हो, आगे चाहे फिटर लिखा हो, आगे चाहे वेल्डर लिखा हो, तो जहाँ जहाँ हम लोग अप्लीकेबल हैं वहाँ पर टेक्नीशियन थर्ड के लिए एक ही आरआरबी को चूज कर पाएंगे और उसमें जो हमारे प्रेफरेंस है उनको हम दे पाएंगे। लेकिन अगर हम टेक्नीशियन फर्स्ट की भी क्वालिफिकेशन रखते हैं, जिसको हमने टेक्नीशियन फर्स्ट signal बोला है नोटिफिकेशन में, तो उसके लिए भी अगर हमारे पास क्वालिफिकेशन है तो इसके लिए हम अलग आरआरबी से फॉर्म भर पाएंगे, अलग से फॉर्म भरना पड़ेगा और अलग से हमें फ़ी भी पे, पे करनी पड़ेगी, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखें। कुछ डाउट आपके आ रहे थे, आपके कमेंट आ रहे थे, तो हमने उस डाउट को भी क्लियर कर दिया है। नीचे आप थोड़ा और पढ़ लीजिए, अभी पूरी बात नहीं हुई है हमारी। हमने क्या लिखा है, हाँ लिख दिया, पढ़ लिया था पहले भी। एंड इंडिकेटेड देयर प्रेफरेंसेस, और इंडिकेट करिए अपने preference for railway zones and post, post के लिए, रेलवे जोन के लिए, और कैटेगरी, कैटेगरी, ठीक है, आपकी जो भी कैटेगरी वगैरह, जिस मतलब जिस कैटेगरी में है जो भी चीज़ें हैं वो, वो जो है आप प्रेफरेंस दीजिए। For which candidate is interested, जिसके लिए आप इंटरेस्टेड हैं, लिखा गया इंटरेस्टेड, तो इस वर्ड को आप ध्यान रखें, interested to apply and eligible, जिसके लिए आप इंटरेस्टेड हैं और जिसके लिए एलिजिबल हैं आप प्रेफरेंस दीजिए। आपको ये नहीं बोला गया कि आप आईटीआई वाली ट्रेड को पहले चूज करिए, ठीक है। In the in that chosen RRB, जो आपने आरआरबी को चूज कर रखा है उसमें ऐसा आप करिए, इंटरेस्टेड जिसमें है, जिस, जिस पोस्ट में, ठीक है, और जिसके लिए आप एलिजिबल हैं उसको जो है आप पहले जैसा प्रेफरेंस देना चाहते हैं वैसा दीजिए। तो ये रेलवे का कहना है और यही सब सच्चाई है। आपका नंबर जिस भी कट ऑफ से मैच होता है, जिसको आपने प्रेफरेंस दिए, आगे पीछे से कोई मतलब नहीं है। मान लो कि आपने फिटर को पीछे डाला है, बहुत लास्ट प्रेफरेंस दिया है इसको, और इसकी पोस्ट गई है, मान लो, मान लो कि ये गई है 48 नंबर गई है, और आपके 48 नंबर आ गए, ठीक है, 48 नंबर, परसेंट नहीं क्या नंबर। और ये जो भी आपने ऊपर पोस्ट डाली थी उसकी कट ऑफ 48 से ज़्यादा गई थी, उसकी कट ऑफ 48 से ज़्यादा गई थी, तो पोस्ट आपको मिल नहीं पाई वो। लेकिन फिटर की जो कट ऑफ है 48 गई। आपने प्रेफरेंस कहीं पे दिया हो फ़र्क नहीं पड़ेगा, 48 इसकी भी जो कट ऑफ फिटर की गई है, आपकी फिटर ये है। और अगर आपने जो ऊपर वाली पोस्ट दी थी उसमें आपका कट ऑफ मैच नहीं हुआ तो ये पोस्ट आपके हाथ में है, आप गारंटी से आपको मिलेगी और किसी प्रकार का कोई लॉस नहीं। जिन्होंने पहले अप्लाई किया फिटर में उनको भी मिलेगी और जिन्होंने बाद में अप्लाई किया उनको भी मिलेगी, इतने ही मार्क पर। ऐसा नहीं कि आपने बाद में प्रेफरेंस दिया तो आपको ज़्यादा नंबर चाहिए, ये सब पागल बना रहे हैं आपको, ठीक है। आपने बाद में अप्लाई किया है कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, जिन्होंने पहले अप्लाई किया जिन्होंने बाद में अप्लाई किया दोनों का मार्क सेम होगा फिटर में, उनका सिलेक्शन हो जाएगा। तो ये एक एग्जाम्पल था फिटर का, ऐसे ही सबके लिए है। तो आपका अगर ऊपर वाली पोस्ट में नहीं हुआ है तो नीचे जो भी आपकी पोस्ट है उससे जिससे भी मैच होता जाएगा कट ऑफ, वो उसमें आपको सिलेक्शन मिलता जाए, मिलता, मिल, मतलब मिल जाएगा। जैसे पहली पे नहीं मिला तो दूसरी पे मिल मैच हो गया तो दूसरी पे मिल जाएगा, दूसरी पे मैच नहीं हुआ तीसरी पे हुआ तीसरी मिल जाएगा, तीसरी पे मैच नहीं हुआ तो चौथी मिल जाएगा। जहाँ जहाँ प्रेफरेंस आपका मिल मैच होगा वही आपका पोस्ट मिल जाएगी। ये फ़र्क कोई नहीं पड़ेगा कि हमने यार, अ, बाद में चूज किया है, अब हमारा जो है हमें थोड़े ज़्यादा नंबर की ज़रूरत पड़ सकती है, <laughs> ऐसा नहीं है। जिन्होंने पहले दिया आपने बाद में प्रेफरेंस दिया, दोनों का सेम मार्क रहेगा, ठीक। तो ये बात बिल्कुल आप इसमें कोई डाउट करने की बात नहीं है, ठीक है। मैं एक रेलवे एम्प्लॉय हूँ, सब चीज़ें आपको सोच के ही बोलता हूँ, ठीक है। तो आप जो है ऐसे लोगों की बात मत सब, को कभी मत आओ। कोई डाउट है तो आप कमेंट कर दिया करें, हम आपके डाउट को बिल्कुल, अ, जो है क्लियर करूँगा, ठीक है। तो अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। हम लोग मिलते हैं किसी ऐसी इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए, अ, पढ़ाई करिए एंड बी हैप्पी। बाय।